हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। Welcome to AffairsCloud learn to lead. मैं हूं आपका दोस्त आशु और आज हम डिस्कस करेंगे 6 और 7 जून के बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs। आप दो बेस्ट इमेजेस यहाँ पे देख रहे हो, लेकिन आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs discuss करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक आपने देखना है। गाइज, आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन का नाम है करियर्स क्लाउड। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। उसके बाद आपने अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लेना है और क्रैक Current Affairs के ऊपर क्लिक कर देंगे, जिसके बाद आप एक साल की या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं, जिसका प्राइस दोस्तों बहुत ही कम है। एक बार आप मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे आपको ये सारी चीजें मिल रही हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इसके अंदर कि 90 से 95% Current Affairs जो आपके एग्जाम में आ रहे हैं वो हमारे द्वारा कवर किए जा रहे हैं। यही अफेयर्स क्लाउड की जेन्युइनिटी है, यही अफेयर्स क्लाउड का हार्डवर्क है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक और भी है कि हम इसके अंदर आपको किस तरह से Current Affairs प्रोवाइड करेंगे। आपको मिलेंगे दोस्तों डेली Current Affairs। डेली में तीन तरह की चीजें मिलेंगी। एक होगा डिटेल Current Affairs, एक होगा क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में Current Affairs, एक होगा क्विज जो आप हर रोज हमारी एप्लीकेशन के ऊपर आके अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा वीकली। वीकली में भी आपको तीन चीजें मिलेंगी। एक होगा detail Current Affair, question and answer format में Current Affairs, एक होगा क्विज जो आप हर हफ्ते हमारी एप्लीकेशन के ऊपर आके अटेम्प्ट कर सकते हो। फिर डेली और वीकली को रिवाइज करने के लिए मंथली Current Affairs लेके आए। मंथली Current Affairs के अंदर आपको डिटेल Current Affairs मिलेंगे पूरे महीने के स्टडी PDF के अंदर, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में Current Affairs मिलेंगे, टॉप और बेस्ट हंड्रेड Current Affairs मिलेंगे क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में। एक होगा पॉकेट PDF, दो लाइनर तीन लाइनर में आप Current Affairs को यहां से रिवाइज कर सकते हो। और दोस्तों आपकी प्रिपरेशन को और अच्छा करने के लिए हम आपके लिए लेके आए हैं टॉपिक वाइज PDF और 20 अलग अलग तरह की पीडीएफ्स आपको मिलेंगी टॉपिक वाइज, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे हर एग्जाम के लिए। और आप किसी भी टॉपिक से रिलेटेड अगर सारे क्वेश्चंस कवर करना चाहते हैं तो आपको टॉपिक वाइज Current Affairs की जरूरत पड़ेगी। और स्पेशली जो बैंकिंग के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तीन चीजें मिलेंगी, डिटेल और क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में Current Affairs, बैंकिंग और इकोनॉमी के। एक क्विज होगा दोस्तों जो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो। अगर आप पूरे साल का Current Affairs जितना भी जा चुका है, लाइक पांच महीने जा चुके हैं 2021 के, उसको एक ही PDF से रिवाइज करना चाहते हो तो आप एग्जाम PDF को उठाएं और अपने एग्जाम की तैयारी और बेहतर करें। बजट और इकोनॉमिक सर्वे मिलेगा स्पेशल Current Affairs के अंदर। इसमें आपको डिटेल बजट और इकोनॉमिक सर्वे तो मिलेगा ही मिलेगा, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे आपको जो एग्जामिनर आपको यहाँ से पूछ सकता है। अगर आप स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपका स्टेट Current Affairs भी हम लोग कवर कर रहे हैं और हम हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी को कवर कर रहे हैं। सो गाइज, इसके लिए कोई अलग अलग सब्सक्रिप्शन नहीं है, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन है। आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है लिंक से, गूगल के थ्रू आपने लॉगिन कर लेना है और साथ ही साथ आपने क्रैक Current Affairs के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद एक साल की या दो साल की सब्सक्रिप्शन आप बाय कर सकते हैं, जिसका प्राइस बहुत ही मिनिमल है। देखेंगे जरूर शौक में आ जाएंगे कितने कम प्राइस पे हम इसको प्रोवाइड कर रहे हैं और उसके ऊपर भी टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा आपको अगर आप ash10 कोड को यूज करते हो। और गाइस, इस ईमेल आईडी पे आप जो है वो हमें संपर्क कर सकते हो अगर आपको लगता है कि कोई भी आपकी क्वेरी है, या इस नंबर पे भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
तो आज का Current Affairs स्टार्ट करते हैं 6 और 7 जून का। लेकिन यार आपने उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब करने लेना है, और आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना है जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ स्टार्ट करेंगे, जिसमें पहला क्वेश्चन है Which institute topped from India according to Times Higher Education Asia's University ranking। तो इसमें तीन चीजें हैं दोस्तों, याद रखना है। एक तो हमने यहाँ पे पूछा है कि इंडिया से कौन से इंस्टीट्यूट ने टॉप किया है, और ये रैंकिंग दोस्तों एक बहुत ही फेमस एजुकेशन इंस्टीट्यूशन आप कह सकते हो जो रैंकिंग करता है, टाइम्स हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन, लेकिन इसमें सिर्फ एशिया की यूनिवर्सिटीज को ही रैंक किया गया है। और इंडिया की कौन सी यूनिवर्सिटी टॉप पे है दोस्तों? Indian Institute of Science Bengaluru जो है वो टॉप पे है। इसका मतलब आंसर क्या होगा? इसका ए होगा। आईआईटी रोपड़ दोस्तों सेकंड में है और आईआईटी इंदौर जो है वो थर्ड नंबर पे है। मतलब जो आप पहली तीन यूनिवर्सिटीज देख रहे हो ये टॉप 100 यूनिवर्सिटीज में आती हैं इंडिया की। तो टॉप 100 में तीन यूनिवर्सिटीज इंडिया की ली गई हैं और टॉप 200 यूनिवर्सिटीज में इंडिया की 18 यूनिवर्सिटीज दोस्तों हिस्सा हैं इसका। तो ये आपने याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आप देख सकते हो आईआईएससी बेंगलुरु, आईआईटी रोपड़, आईआईटी इंदौर, ये जो है वो टॉप 100 यूनिवर्सिटीज में एशिया की रैंकिंग के अंदर इंडिया में जो इंडिया में जो है वो सबसे टॉप पे हैं। और आईआईएससी बेंगलुरु दोस्तों ऑलमोस्ट अगर आपको कोई डाउट भी आ जाए तो ऑलमोस्ट हर रैंकिंग के अंदर जो है ये पहले नंबर पे ही रही है ज्यादातर। और 13 ऐसे इंडिकेटर्स को साथ में लेके इसको रैंक किया गया है। लाइक आप कह सकते हो उसमें टीचिंग को देखा गया है, रिसर्च को देखा गया है, किस तरह से नॉलेज को ट्रांसफर किया जा रहा है, इंटरनेशनल आउटलुक कैसा है इंस्टीट्यूशन का, कितने बच्चे हैं, ये सारी चीजें देख के जो है वो आंका गया है उसको। और दोस्तों जितनी भी एशियन कंट्रीज हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो यूनिवर्सिटीज़ आंकी गई हैं वो किसकी आंकी गई हैं? जापान की। 119 यूनिवर्सिटी, 119 यूनिवर्सिटी, सॉरी 116 यूनिवर्सिटीज जो हैं वो जापान की आंकी गई हैं, 91 यूनिवर्सिटीज चाइना की आंकी गई है। और इंडिया के, इंडिया में से 63 यूनिवर्सिटीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया था और इंडिया तीसरे नंबर पे है एज ए जितनी यूनिवर्सिटी जो है इसके अंदर पार्टिसिपेट किया है। और टोटल 551 यूनिवर्सिटीज ने इसके अंदर दोस्तों पार्टिसिपेट किया था और 30 कंट्रीज एशिया की इसमें कंसीडर की गई थी। और अगर आप पूरे एशिया में से लोगे तो टॉप यूनिवर्सिटी कौन सी है? सिंघुआ यूनिवर्सिटी है दोस्तों, कहाँ पे? चाइना के अंदर। पेकिंग यूनिवर्सिटी बहुत ही फेमस यूनिवर्सिटी है चाइना के अंदर। इसका मतलब टॉप 2 यूनिवर्सिटीज दोस्तों चाइना से ही बिलोंग करते हैं। तो एक तो इंडिया की यूनिवर्सिटी याद रखनी है, की पॉइंट्स बता देता हूँ क्या है। एक तो इंडिया की यूनिवर्सिटी आईआईएससी बेंगलुरु इंस्टीट्यूशन कह सकते हो, Times Higher Education Asia University ranking में टॉप पे है इंडिया की तरफ से। वर्ल्ड लेवल पे मतलब एशिया की रैंकिंग के अंदर सिंघुआ यूनिवर्सिटी जो है वो टॉप पे है और इंडिया कंट्री वाइज जो है वो थर्ड लिस्ट में। सिर्फ ये तीन या चार चीजें भी याद रहेगी, क्वेश्चन जो है वो आपका गलत नहीं होगा। आगे आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर। Which company ranked on the first position in the 2021 Fortune 500 list? तो ये याद रखना है दोस्तों क्योंकि ये फॉर्चून मैगजीन की तरफ से जो है वो लिस्ट निकाली गई है और ये one of the most important list होती है। इस बार इसका सिक्सटी सेवेंथ एडिशन था और फॉर्चून 500 का मतलब 500 कंपनीज की एक ऐसी अमेरिका की लार्जेस्ट कंपनीज को रैंक किया जाता है इसमें जिनका रेवेन्यू जो है वो सबसे ज़्यादा होता है पूरे एक साल के अंदर। तो वो कंपनी दोस्तों हमारे पास कौन सी है? वॉलमार्ट है। मतलब आंसर क्या होगा? फर्स्ट होगा। तो वॉलमार्ट जो है वो आंसर होगा। और सेकंड नंबर पे दोस्तों रैंक जो है वो किसका है? सेकंड नंबर पे अमेजॉन का है और तीसरा रैंक जो है वो एप्पल का है। तो ये याद रखना है, पहला और दूसरा जो है वो खासतौर से याद रखेंगे। एक कंपनी है जो स्पेशली आप यहाँ पे देख सकते हो कॉग्निजेंट, इन्होंने बहुत ही लंबी छलांग लगाई है और वन एटी फिफ्थ पोजीशन पे ये आ चुके हैं। वन एटी फिफ्थ पे दोस्तों, मतलब आप कह सकते हो कि बहुत ही जल्दी, लाइक इनका रैंक 2011 में जो है वो 484 था आउट ऑफ 500, अब 185 था, मतलब 10 सालों के अंदर जो है वो ऑलमोस्ट जो है वो इन्होंने आप कह सकते हो बहुत ही लंबी छलांग जो है वो लगा ली है। तो ये भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हो, लेकिन अदरवाइज इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन आपने सिर्फ इतना याद रखना है, ये सिक्सटी सेवन्थ एडिशन है फॉर्चून मैगजीन का और इसमें जो है वो सबसे ज़्यादा टॉप जो है वो किसने किया, वॉलमार्ट ने टॉप किया। बस इतना ही याद रखें, इतना ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who is appointed as the managing director and chief executive director of RBL Bank. तो इसमें मैं आपको एक हिंट दूंगा, यहाँ पे बात हो रही है आरबीएल बैंक की, जो आपने याद रखना है, और उसी बंदे को यार रीअपॉइंट किया गया जो पहले से ही इसके जो है वो मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ थे। तो मतलब मुझे बताने की जरूरत नहीं है, शायद सारे बच्चों को पता है कि वो कौन थे, विश्ववीर आहूजा। और यार पहली बार तो ये अपॉइंट नहीं किए गए, मतलब 2010 से लगातार इसी पोजीशन पे वो बने हुए, एमडी और सीईओ इनको अपॉइंट किया गया तो 2010 में आरबीएल बैंक का। और आप देख रहे हो 2021 आ चुके हैं, मतलब 11 साल हो चुके हैं, और इनका एक साल अब और बढ़ा दिया गया, मतलब एक साल के लिए इनको और रीअपॉइंट कर दिया गया। तो नाम क्या है इनका, विश्ववीर आहूजा। आप इनका फोटो देख सकते हो। RBI approves reappointment of Vishwavir Ahuja as a managing director and CEO of RBL Bank. तो इसमें मुझे बताने वाला कुछ नहीं है, क्योंकि आपको पता ही है कि ये चीजें जो है वो रीअपॉइंटमेंट वाली जो है वो दोबारा हुई हैं, तो इसका मतलब जो है आपको बहुत ज्यादा चीजें इसमें याद रखने की जरूरत नहीं है। सिर्फ एक बात याद रखने की 2010 से ये जो है वो इसी पोजीशन के ऊपर अपॉइंटेड है, और पहले ये बैंक ऑफ अमेरिका के भी जो है वो एमडी और सीईओ रह चुके हैं 2001 से लेकर 9 तक। लेकिन यहाँ पे जो आप बाकी अपॉइंटमेंट्स देख रहे हो दोस्तों, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। लाइक इसमें आप एक नाम देख रहे हो उज्ज्वला सिंघानिया, ये दोस्तों एफएलओ की रिसेंटली प्रेसिडेंट बनाई गई है। एफएलओ का मतलब फिक्कीज लेडीज ऑर्गेनाइजेशन, और ये थर्टी एट्थ नेशनल प्रेसिडेंट बनी है इस ऑर्गेनाइजेशन की। टी रविशंकर आपको पता है आरबीआई के फोर्थ डिप्टी गवर्नर अपॉइंट किए गए हैं, क्योंकि आ, आपको पता है कि एक पोजीशन खाली थी जिसके कारण जो है वो इनको लगाया गया है। नीरा टंडन यूनाइटेड स्टेट्स में एक बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हुई है, जो बाइडन की सीनियर एडवाइजर लगाई गई हैं। ये जो बाइडन की सीनियर एडवाइजर नीरा टंडन को लगाया गया है। तो ये सारी चीजें दोस्तों याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे इसी के साथ, और अगला क्वेश्चन है which country will host the first edition of International Hockey Federation Hockey five S World Cup for men and women. जैसे कि आपको पता है क्रिकेट में आईपीएल है दोस्तों, शॉर्ट टर्म आप कह सकते हो कि क्रिकेट का जो है वो ट्रेंड बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ, 50-50 ओवर का लोगों ने देखना बंद कर दिया या कम देख रहे हैं, आ, तो 20-20 का ओवर का ज़्यादा देखने लगे हैं। ऐसे ही हॉकी में है।
तो हॉकी में वो कुछ ऐसा करना चाहते हैं कि जो है वो शॉर्ट टाइम कर दिया जाए और साथ ही साथ जो है वो प्लेयर्स ज़्यादा इंटरेस्ट लें उसमें और हॉकी जो है वो एक बड़ी गेम जो है वो बन सके। तो इसीलिए हॉकी फाइव एस का जो है वो शुरुआत किया जाएगा कौन सी ईयर में? 2024 में। उसका वर्ल्ड कप करवाया जाएगा, मेन का भी और वुमेन का भी, और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की तरफ से यह निर्णय लिया गया और उसका पहला एडिशन 2024 में करवाया जाएगा। और इसकी मेजबानी कौन करेगा दोस्तों? ओमान करेगा। आंसर क्या होगा इसका? बी होगा। तो मेरे ख्याल से कुछ भी जो है वो इसमें याद रखने वाला नहीं है, लेकिन क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है। और दोस्तों सारे के सारे मैचेस जो हैं वो दोस्तों मस्कट में होंगे, मतलब जो कैपिटल है ओमान की, सारे के सारे मैचेस जो हैं वो उसमें ही किए जाएंगे। इस बात को भी आपने याद रखना है। और इंडिया ने भी कहा था मेजबानी करने के लिए, सिंगापुर ने भी कहा था, पाकिस्तान ने भी कहा था, लेकिन इनको पछाड़ के जो है मेजबानी किसको मिली है? ओमान को यहाँ पे मिल चुकी है। दोस्तों याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और हॉकी फाइव एस मतलब ये हॉकी को प्रमोट करने के लिए शॉर्ट टर्म होगा, फास्ट होगा, स्किलफुल होगा, ताकि लोग जो है वो इसको एक्सेप्ट कर सके और हॉकी के जरिए जो है वो हम जो है वो इस गेम को आगे बढ़ा सके। और इसमें कहा गया कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम पांच प्लेयर जो है वो इसमें खेलेंगे, चार जो है वो फील्ड प्लेयर होंगे, एक जो है वो गोलकीपर होगा एक टीम से, और उसी के हिसाब से ये फॉर्मेट जो है वो तैयार किया जाएगा। और ये याद रखना है आपको, एग्जामिनर ईयर भी पूछ सकता है, 2024 में होगा दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शंस, लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। और अगर हम हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी दोस्तों ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो उसमें हमारे पास पहला क्वेश्चन है, What is the name of initiative and portal. दो चीजें हैं, एक तो इन्होंने इनिशिएटिव स्टार्ट किया मतलब कैंपेन स्टार्ट किया, एक इन्होंने वेबसाइट मतलब पोर्टल भी लॉन्च किया है, which was launched by Ministry of Social Justice and Empowerment to help old aged people. तो सबसे खास बात क्या है कि यार जो मतलब एज्ड बंदे हैं उनके लिए इन्होंने इसको स्टार्ट किया है और इस पोर्टल का आपने नाम बताना है कि क्या है। इसमें उनको हर तरह की सुविधाएं दी जाएंगी, हर तरह की चीज़ें इसके अंदर बताई जाएंगी उनको। मतलब आप कह सकते हो कि जो एल्डरली पीपल हैं उनको हर तरह की असेसिबिलिटी, उनकी जो भी असेंशियल नीड्स हैं उसको पूरा किया जाएगा। और इस पोर्टल का दोस्तों नाम क्या है? सेज। तो आंसर क्या होगा इसका? डी होगा। और सेज का मतलब क्या है? Senior care ageing growth engine. याद रखना है क्या है? Senior care ageing growth engine, ये इसका नाम है। और इसके बेनिफिट जो है वो किसको मिलेंगे? एल्डरली पीपल को मिलेंगे, मतलब जो एज्ड लोग हैं उनको मिलेंगे। इसके लिए 25 करोड़ रुपए का फंड जो है वो फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के अंदर जो है वो रखा गया है। और ये मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट के द्वारा चलाई जाएगी। और आपको पता है कि यूनियन मिनिस्टर कौन है? थावरचंद गहलोत है। उन्होंने ही इस पोर्टल को जो है वो लॉन्च किया है। थावरचंद गहलोत याद रखना दोस्तों, कॉन्स्टिट्यूएंसी इनकी मध्य प्रदेश है। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि सब तरह की सर्विसेज जो भी एज्ड बंदों को चाहिए वो एक ही जगह पे मिल सके और उस पोर्टल के अंदर मिलेंगी, जिसका नाम क्या होगा? सेज होगा। और सेज पोर्टल के अंदर क्या होगा?
वन स्टॉप असेस है दोस्तों एल्डरली पीपल के लिए, जो कि उनकी हर तरह की नीड जो है वो पूरी करेगा, चाहे वो फूड एंड वेल्थ मैनेजमेंट को लेके होगा, चाहे उनको कोई लीगल गाइडेंस चाहिए, चाहे उनको कोई हाउसिंग की प्रॉब्लम है, कोई केयर सेंटर के बारे में जानना है, कोई हेल्थ के बारे में प्रॉब्लम है, कोई आप कह सकते हो कि फाइनेंस लिंकेज के अंदर कोई प्रॉब्लम है, सारी चीज़ें जो है वो एक ही अंदर पोर्टल के अंदर मिल जाएंगी। तो सेज याद रखना है, ministry of social justice and empowerment के बारे में याद रखना है, और साथ ही साथ आपने याद रखना है थावरचंद गहलोत के बारे में और एल्डरली पीपल। ये तीन चार कीवर्ड्स अगर आपके दिमाग में रह गए तो आंसर जो है वो आपका बिल्कुल सही होगा। लेकिन दोस्तों बाकी ऑप्शंस जो आप यहाँ पे देख रहे हो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लाइक इसमें आप देख रहे हो एक आयुष संजीवनी, दोस्तों नाम से पता लग रहा है आयुष संजीवनी जो है वो किस काम के लिए यूज किया जाएगा। मतलब ये जो भी आप कह सकते हो कि आयुष हमारे प्रोडक्ट्स हैं, चाहे वो आयुर्वेदा है, योगा है, न्यूरोपैथी है, यूनानी है, सिद्धा है, होम्योपैथी है, तो इनका यूज करके पॉपुलेशन जो है हमारी है इंडिया की, वो किस तरह से कोविड नाइन्टीन को बचा सकती है, उसके लिए इसको स्टार्ट किया गया। ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और मिनिस्ट्री ऑफ आयुष की तरफ से इसको लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है जीवन सेवा। ये दोस्तों आप कह सकते हो दिल्ली गवर्नमेंट का इनिशिएटिव था, उनके जो हेल्थ मिनिस्टर थे सत्येंद्र जैन जी, उन्होंने इसको स्टार्ट किया था। इसके अंदर था कि जो कोरोना पेशेंट्स हैं उनको टाइमली जो है वो हेल्थ केयर फैसिलिटी तक पहुंचाया जा सके, उसके लिए ये एप्लीकेशन थी जीवन सेवा एप्लीकेशन। फिर था पीआर इनसाइट, ये दोस्तों पंजाब गवर्नमेंट का था। पंजाब गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि हम एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाते हैं जिसमें लोगों को हर तरह की स्कीम्स का बेनिफिट मिल सके और प्रॉपर एग्जीक्यूशन हो सके सारी स्कीम्स की। तो ये सारे के सारे आपने याद रखने एप्लीकेशन और पोर्टल किसने किसने लॉन्च किए हैं। इसी के साथ अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। Which country became the second largest source of foreign direct investment into India during financial year 21? तो ऑफिशियल डेटा आ चुका है जिसके अंदर ये बताया गया है कि सबसे ज्यादा एफडीआई जो है वो कौन सी कंट्री से जो है वो आई है। और ये दोस्तों department for promotion of industry and internal trade की तरफ से ये डाटा दिया गया है, जिसमें आपको पता है टॉप पे तो हमेशा कौन रहता है, सिंगापुर रहता है। मतलब सबसे ज़्यादा एफडीआई जो है वो तीन साल हो चुके हैं लगातार जो सिंगापुर वो है टॉप पे है। लेकिन दूसरा स्थान अदरवाइज मॉरिशियस के पास रहता है, लेकिन इस बार दूसरा स्थान जो है वो दोस्तों यूएसए के पास है और क्वेश्चन में भी दूसरा स्थान ही पूछा गया, तो आंसर जो है वो क्या होगा, यूएसए होगा। और तीसरा स्थान दोस्तों मॉरिशियस का है, चौथा स्थान जो है वो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का है। सबसे ज़्यादा पैसा जो है वो सिंगापुर से आता है, वहीं से एफडीआई जो है वो इन्वेस्ट होती है। और आपको पता है कि एफडीआई के अंदर जो है वो इंडिया ने 19 परसेंट, नाइनटीन परसेंट जो है वो ग्रोथ की है। इवन कोविड नाइन्टीन के टाइम पीरियड पे भी हमने जो है वो इसको ग्रोथ के अंदर लेके गए हैं। तो ये सारी चीज़ें थोड़ी सी याद रखनी है, सिंगापुर और यूएसए आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सिंगापुर सारे बच्चों को पता है, यूएसए जो है वो एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है, इसलिए हम भी आपसे जो है यहीं पूछ रहे हैं। और मॉरिशस को पीछे छोड़ के यूएसए दूसरे रैंक पे आ चुका है। आप देख सकते हो 13.80 बिलियन एफडीआई जो है वो यूएसए से आई है दोस्तों, और सिंगापुर 17.41 बिलियन है, और मॉरिशस बहुत कम हो चुका है कोविड नाइन्टीन के कारण 5.64 बिलियन, और इसी तरह से बाकी और भी हैं। और आपको ये भी याद रखना है कि सबसे ज्यादा एफडीआई कौन से सेक्टर में आई है, ये आई है दोस्तों कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर। तो बाय डिफॉल्ट है यार, सारी चीजें वर्चुअल हो रही हैं तो बाय डिफॉल्ट किस में आएंगी, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर के अंदर। और बाकी चीजें मैं आपको बता चुका हूं और ये भी चीजें जो है वो आपने थोड़ी सी याद रखनी है। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे। Who is elected to the board of International Dairy Federation? तो ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट है, board of International Dairy Federation. इससे पहले हमने एक और शख्स के बारे में किया था, लास्ट ईयर हमने 2020 में किया था कि दिलीप रथ जी को चुना गया था board of International Dairy Federation के अंदर। लेकिन अब किसको चुना गया है, जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं दोस्तों डॉक्टर आर एस सोढी जी, इनको चुना गया है। तो याद रखना है दोस्तों, मैं किस ऑर्गेनाइजेशन की बात करूं, मैं बात कर रहा हूं Gujarat cooperative milk marketing federation limited, जिसको हम अमूल के नाम से भी जानते हैं। उनके जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं डॉक्टर आर एस सोढी जी, उनको अपॉइंट किया गया है as a one of the member of board of International Dairy Federation. इससे पहले दिलीप रथ को किया गया था, तो ये याद रखना है। और आप देख सकते हो डॉक्टर आर एस सोढी जी को इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन के अंदर इलेक्ट किया गया है। और दोस्तों इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में याद रखना है, 1903 में इस ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई थी ताकि हम डेयरी सेक्टर के अंदर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर, डेयरी सेक्टर के अंदर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लेके आ सकें और हाई क्वालिटी डेयरी प्रोडक्ट्स की जो डिलीवरी है हम वो प्रोवाइड कर सकें। उनके उसके रिगार्डिंग पॉलिसीज बना सकते हैं, ये स्टैंडर्ड्स जो हैं वो डिटरमिन कर सकते हैं, प्रैक्टिसेस जो चल रही हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर तो वो सारी देखी जाएंगी। और पूरे वर्ल्ड में इनके 1200 से ज़्यादा जो है वो डेयरी एक्सपर्ट्स हैं 43 मेंबर कंट्रीज के अंदर। तो ये भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। और इंडिया का जो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है वो इसका जो है वो मेंबर भी है। और इंडिया का जो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है दोस्तों वो भी यही काम करता है, इंडिया के अंदर डेयरी सेक्टर को जो है वो इंप्रूव करता है, क्वालिटी इंप्रूव करता है डेयरी प्रोडक्ट्स की। और उसके चेयरमैन कौन है, वर्षा जोशी। दोस्तों याद रखना है, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के चेयरमैन कौन है, वर्षा जोशी। और नरेंद्र बत्रा दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है और इस बार की बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, आ सकता है दोस्तों आपको क्वेश्चन नरेंद्र बत्रा के बारे में आपको पूछा जा सकता है। प्रेसिडेंट इलेक्ट किए गए हैं इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, या इसको एफ एच I भी कहा जाता है। तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन नरेंद्र बत्रा। और इसी से पहले हम जो हैं वो हॉकी फाइव एस के बारे में भी बात करके थे, वो भी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की तरफ से डिसाइड किया गया था कि 2024 में होगा, ओमान में किया जाएगा। आप कह सकते हो कि छोटा हॉकी वर्ल्ड कप जो है वो किया जाएगा। तो सारे ऑप्शन भी कवर कर चुके हैं, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कवर कर चुके हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। Which bank has plan to become carbon neutral by दो हज़ार इकतीस बत्तीस, इक्कीस बाईस नहीं है, दो हज़ार इकतीस बत्तीस है, मतलब टू थाउजेंड थर्टी वन थर्टी टू। तो कौन सा बैंक कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा, मतलब बिल्कुल ही कार्बन एमिशन नहीं करेगा, कार्बन फ्री हो जाएगा, वो कौन सा बैंक है दोस्तों, वो है एच डी एफ सी।
याद रखना है कौन सा बैंक है? एचडीएफसी। एचडीएफसी ने डिसाइड कर लिया कि वो अपने एमिशन को रोक लेंगे, उसको कम कर देंगे, एनर्जी और वाटर कंजम्पशन को भी क्या कर देंगे, रिड्यूस कर देंगे। और बैंक ने ग्रीन बॉन्ड्स इशू करने के लिए भी कहा है, मतलब जब ये बॉन्ड इशू करेंगे तो जो पैसा आएगा वो फंडिंग जो है वो कहाँ पे लगाई जाएगी, इस एमिशन को रोकने के लिए लगाई जाएगी। और इसको किस तरह से जो है वो एचडीएफसी अचीव करेगा, उन्होंने इसके बारे में भी जो है वो यहाँ पे जिक्र किया है। उन्होंने कहा है कि वो क्या लगाएंगे, वो रूफटॉप सोलर कैपेसिटी लगाएंगे जहां पे उनके बड़े ऑफिसेज हैं, तो बाय डिफॉल्ट एक रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स हो जाएगा। वो एमिशन को कम करेंगे और साथ ही साथ जो है वो 50% इलेक्ट्रिसिटी उन्होंने कह दिया है कि हम कोशिश करेंगे कि जितनी भी हमारी इलेक्ट्रिसिटी है उसमें 50% जल्द से जल्द रिन्यूएबल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकें। और, अ, उन्होंने कहा है कि 2.5 मिलियन ट्रीज जो हैं वो लगाएंगे, वाटर कंजम्पशन जो है वो 30% तक रिड्यूस करेंगे और साथ ही साथ जो है वो अपने जो क्रेडिट डिसीजन है वो और भी चीज़ों को देख के लिया करेंगे जो इन्वायरमेंट के ऊपर इंपैक्ट कर रही हैं। लोन्स जो देने हैं वो भी इसी के ऊपर देंगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर लोन ज़्यादा दिए जाएंगे, लोअर इंटरेस्ट रेट पे दिए जाएंगे, तो इन चीज़ों से वो क्या हो जाएंगे, कार्बन न्यूट्रल हो जाएंगे। तो आपने दोस्तों याद रखना है एचडीएफसी के बारे में। और दोस्तों एक बात और याद रखनी है कि एचडीएफसी बैंक को एस्टैब्लिश कब किया गया था, 1994 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मुंबई में है दोस्तों। और इसके जो एमडी और सीईओ हैं शशिधर जगदीशन हैं और इसकी टैगलाइन है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड। ये चीजें आप याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Asian Development Bank will give a loan to 2.5 million, 2.5 million dollar, मतलब ऑलमोस्ट 18 करोड़ रुपए का लोन जो है वो दिया जाएगा to upgrade major district roads of which state, ताकि उसकी रोड इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो इंप्रूव हो सके, खास करके आप कह सकते हो टूरिज्म उस स्टेट के अंदर इंप्रूव हो सके और आप कह सकते हो कि पूरी सी पूरी इकॉनमी जो है वो क्या हो सकती है, रिवाइव हो सकती है इस पूरे रोड प्लेटफॉर्म के थ्रू। और वो स्टेट है दोस्तों सिक्किम, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में रूरल एरियाज के अंदर खास करके जो धार्मिक स्थल हैं उसमें जो है वो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में आगे बढ़ाया जा सके, रूरल एरियाज को इंप्रूव किया जा सके, उसके लिए जो है रोड्स को इंप्रूव करना है। खास करके हिली एरिया है, लैंडस्लाइड ज़्यादा होती हैं जिसके कारण रोड्स को इंप्रूव किया जाएगा। Already Asian Development Bank Himachal Pradesh को भी लोन दे चुका है इसी बात के लिए कि वो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को क्या कर सकें, इंप्रूव कर सकें। तो बाय डिफॉल्ट टूरिज्म बढ़ेगा तो इकॉनमी अपने आप ही जो है वो वहां पे अच्छी हो सकती है। तो दोस्तों याद रखना, सिंपल क्वेश्चन है, Asian Development Bank road infrastructure के लिए किस स्टेट को पैसा दे रहा है, तो वो पैसा दे रहा है सिक्किम को। और रिमोट विलेजेस में जो है वो लोगों का आना जाना होगा तो बाय डिफॉल्ट उनकी एक्सेसिबिलिटी बढ़ेगी। और दोस्तों एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में भी आपने याद रखना है। एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका हेडक्वार्टर आपको मनीला फिलीपींस में मिलेगा और इसको कब इस्टेब्लिश किया गया था, 1966 में। कितनी कंट्रीज मेंबर हैं, 68 कंट्रीज जो है वो मेंबर है। और इसके जो है हेड है मतलब प्रेसिडेंट है वो कौन है, मस्त सुकू हैं। तो ये सारी चीज़ें आपने याद रखनी है और मैं बहुत बार इस चीज़ों को रिपीट करता रहता हूँ। और 68 कंट्रीज में भी अगर आप देखोगे मैक्सिमम कंट्रीज एशिया और पैसिफिक कंट्रीज हैं, 49 कंट्रीज जो हैं वो सिर्फ एशिया और पैसिफिक कंट्रीज हैं। और दोस्तों आप सिक्किम के बारे में भी याद रख सकते हैं। अगर मैं आपसे बात करूंगा कि सिक्किम के सिक्किम के जो गवर्नर हैं वो याद रखेंगे गंगा प्रसाद हैं और सिक्किम के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है प्रेम सिंह तमांग। तो याद रखेंगे दोस्तों प्रेम सिंह तमांग ये चीफ मिनिस्टर हैं। और यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और एक मिक्स्ड हेरिटेज साइट है जो कि इंडिया की पहली मिक्स्ड हेरिटेज साइट है 2016 में डिक्लेयर की गई थी और उसका नाम क्या है? कंचनजंगा। तो याद रखेंगे कंचनजंगा या आप कह सकते हो कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व, वो एक नेशनल पार्क भी है, बायोस्फीयर रिजर्व भी है और इवन यूनाइटेड नेशंस आप कह सकते हो कि uh, जो यूनेस्को है हमारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी डिक्लेयर किया था जुलाई 2016 में और मिक्स्ड हेरिटेज भी डिक्लेयर किया गया था इंडिया का पहला। बहुत ही इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। और कंचनजंगा वैसे भी इंडिया की हाईएस्ट माउंटेन है अनडिस्प्यूटेड एरिया में, तो ये भी आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर। Securities and Exchange Board of India enhance the overseas investment limit for a mutual fund house to dash. मतलब सेबी ने जो है वो म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट जो है ओवरसीज इन्वेस्टमेंट है वो बढ़ा दी है। पहले आपको याद होगा कि पिछले साल ये 200 मिलियन तक इन्वेस्ट कर सकते थे एक म्यूचुअल फंड हाउस के अंदर, लेकिन इसको बढ़ा के 300 मिलियन कर दिया गया था। फिर इन्होंने 300 मिलियन से भी बढ़ा के 600 मिलियन कर दिया था नवंबर 2020 में। अब 600 मिलियन से भी बढ़ा के कितना कर दिया, 1 मिलियन, ताकि इंडिया के अंदर म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट बढ़ सके। और आपको पता ही है कि सेबी जो है वो 1990, 1988 में स्टैब्लिश किया गया था, लेकिन 1992 में जो है वो 1992 में इसको एक स्टैट्यूटरी बॉडी बनाया गया था। और इसके हेड कौन है? अजय त्यागी जी हैं, ये भी आपने याद रखना है। और साथ ही दोस्तों आपने याद रखना है कि इसके जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? मुंबई, महाराष्ट्र। और आप यहाँ पे देख सकते हो SEBI raises overseas exposure limit for mutual fund house to USD one billion. और कुछ याद रखने की जरूरत नहीं इस क्वेश्चन में, सिर्फ इतना याद रखना है कि सेबी ने कितनी लिमिट जो है वो कर दी है, अदरवाइज इस क्वेश्चन में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा आप याद रखना भी चाहते हो तो आप ये याद रख सकते हो कि Securities and Exchange Board of India ने कितने से इसको किया है, 600 मिलियन से जो है वो इसको कितना कर दिया है, 1 बिलियन जो है वो कर दिया है, या 100 आप कह सकते हो कि इसको बस 1 बिलियन करके ही इसको याद कर लो। और दोस्तों एक बात और याद रखनी है, Unit Trust of India, Unit Trust of India जिसको हम यूटीआई भी कहते हैं, ये इंडिया का सबसे पहला म्यूचुअल फंड था जो इंडिया में सेटअप किया गया था 1963 के अंदर, 1963 में। ये चीज आपने याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। What is the name of oldest hydrographic survey ship which was decommissioned by Indian Navy recently? तो मतलब उनका सफ़र जो है वो ख़त्म हो चुका है और उन्होंने 40 साल जो है वो सर्विस की है। हाइड्रोग्राफिक सर्वे शिप, जो कि आपको पता होना चाहिए कि ये आ, आ, सर्वे करता है कि ऑफशोर ऑयल एक्सप्लोरेशन कितना हो सकता है, ऑयल ड्रिलिंग कितनी हो सकती है, कौन सी जगह पे हो सकती है, जो मैरीन नेविगेशन जो आप कह सकते हो शिप्स को इधर उधर जाने में अफेक्ट करती हैं चीज़ें, तो उनके बारे में ये जो है वो सर्वे करती हैं शिप्स। और इसका नाम है दोस्तों I N S संध्याक, तो याद रखना है I N S Sandhayak.
ये रिटायर हो चुका है दोस्तों, 40 साल इसने सर्विस में दिए हैं और आप देख सकते हो आईएनएस संध्याक को अब रिटायर कर दिया गया है। और ये हाइड्रोग्राफिक सर्वे था, मतलब हाइड्रोग्राफिक सर्वे शिप था जो कि आप कह सकते हो सर्वे करता था ऑयल एक्सप्लोरेशन के बारे में, ऑयल ड्रिलिंग के बारे में, ताकि इधर उधर जाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और बहुत से ऑपरेशंस में इसका यूज़ किया गया है। ऑपरेशन पवन में यूज़ किया गया 1987 में, जो कि श्रीलंका की सिविल वॉर में जो है वो यूज़ किया गया था। ऑपरेशन रेनबो 2004 में, जो कि ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस भेजा गया था सुनामी अफेक्टेड एरिया के अंदर। स्पेशली आप देख सकते हो कि उस टाइम पे बहुत बड़ा एरिया सदर्न रीजन जो है वो अफेक्टेड था सुनामी के कारण। तो ये सारी चीज़ें याद रखनी है। इवन आप यहाँ पे एक ऑप्शन देख रहे हो आईएनएस निर्देशक, ये भी दोस्तों डीकमीशन कर दिया गया था और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था और उस टाइम पीरियड पे काफ़ी चर्चा में रहा। ये 2014 में जो है वो आ, मतलब पूरा का पूरा डीकमीशन कर दिया गया था। अभी जो है वो आईएनएस इन्वेस्टिगेटर है, आईएनएस निरूपक है, ये मतलब अभी भी चल रहे हैं, इनको भी डीकमीशन जो है वो जल्दी किया जा सकता है। फिर उसके बाद हमारे पास न, जो नए बने थे इसके बाद INS Jamuna, INS Satluj, INS Darshak, INS Sarvekshak, ये अभी नए हैं तो आने वाले टाइम में इनको भी किया जाएगा क्योंकि और भी बनाए जाएंगे। तो बस आपने सिर्फ आईएनएस संध्याक के बारे में याद रखना है। और इसी के साथ आप जो है वो याद रख सकते हो इंडियन नेवी के बारे में दोस्तों। इंडियन नेवी के जो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ हैं एडमिरल करमबीर सिंह हैं, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली है। नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे का थीम जो है वो क्या है 2021 का। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में भी इसको कवर कर सकते हो। और साथ में दोस्तों इसमें दो तीन चीजें मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि जो आपने याद रखनी है। एक तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो है वो कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 5 जून को, ये तो हर बच्चे को पता है यार, 5 जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट इसका थीम जो मैं आपको अभी बता दूंगा कि थीम कौन सा है, री इमेजिन, रिक्रिएट एंड रीस्टोर। हमने इन्वायरमेंट को दोबारा से री इमेजिन करना है, उसको दोबारा से रिक्रिएट करना है और जो खराब हुआ उसको रिस्टोर करना है। ये हो गया थीम। तीसरी चीज आपने याद रखनी है कि हर साल एक कंट्री जो है वो एक इवेंट होस्ट करती है। हर साल कोई मेन कंट्री जो है वो एक इवेंट होस्ट करेगी जो कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की तरफ से ऑफिशियली जो है वो होगा। और वो कंट्री दोस्तों इस बार कौन सी है, पाकिस्तान। और उस कंट्री का एक अपना अलग से भी थीम होगा जो उसके ऊपर जो है वो काम करेंगे, तो ये भी आपने जो है वो याद रखना है। और वो थीम क्या है, इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। तो आप यहाँ पे देख सकते हो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून को मनाया जाता है। एक तो ये थीम री इमेजिन रिक्रिएट रिस्टोर, और एक है कि पाकिस्तान जो है वो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे को होस्ट कर रहा है इस बार इकोसिस्टम रिस्टोरेशन थीम के ऊपर। और हर साल कोई ना कोई कंट्री जो है वो इसको होस्ट करती है ऑन द रोटेशन बेसिस। तो सारी इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बता चुका हूं, थीम याद रखना है। और इंडिया ने भी एक इवेंट जो है वो किया है जिसमें promotion of biofuels for better environment के ऊपर उन्होंने काम किया है। और आपको बताइए 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग जो है वो हमने कहा है कि हम अचीव कर लेंगे 2023 तक। पहले टारगेट 2030 था, फिर 2000 आप कह सकते हो कि 25 कर दिया, अब 2023 जो है वो कर दिया।
और 40 परसेंट ग्लोबल क्रॉप्स जो हैं वो पेस्ट के कारण खराब हो रही हैं। ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के अंदर बताया गया है। दोस्तों ये भी आप जो है वो थोड़ा सा याद रख सकते हो, अदरवाइज इसमें याद रखने वाला कुछ नहीं है। एक इंफॉर्मेशन है कि यार मतलब इतनी क्रॉप्स जो है वो पूरे वर्ल्ड के अंदर खराब हो रही हैं, सिर्फ किसके कारण? पेस्ट के कारण। और ये भी कहा गया है कि यार ये पेस्ट जो है वो ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो है वो ज़्यादा बढ़ते हैं, जिसके कारण ये जो क्रॉप्स हैं और भी ज़्यादा इफेक्ट हो रही हैं। तो हमें यार बचाने की ज़रूरत है, इन्वायरमेंट को बचाने की ज़रूरत है, तो सारी चीज़ें अपने आप ही ठीक होना स्टार्ट हो जाएंगी। और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताना चाहूँगा, 1945 में इसको बनाया गया था और इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वो हैं यू डोंग। मैं स्पेलिंग लिख देता हूँ क्योंकि स्पेलिंग जो है वो अलग है, क्यू यू, इसको क्यू डोंग्यू भी कह सकते हो, डोंग्यू ये इनका नाम है और इसका हेडक्वार्टर रोम इटली में है। तो ये सारी चीज़ें आपने याद रखनी है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर दोस्तों, लेकिन उससे पहले लाइक कर देना वीडियो को, शेयर करना मैक्सिमम टू मैक्सिमम, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। और दोस्तों पहला क्वेश्चन है इसमें, who has signed a memorandum of understanding with Indian Society of Heating, Refrigerating and Air Conditioner Engineering to implement energy efficient solution. तो आप देख सकते हो कि इंडियन सोसाइटी ऑफ हीटिंग मतलब जो हीटिंग प्रोडक्ट्स हैं, रेफ्रिजरेटर प्रोडक्ट्स हैं, एयर कंडीशनिंग इंजीनियर्स हैं, इसमें हम किसी तरह से एनर्जी एफिशिएंट सोल्यूशन जो है वो लेके आ सकें। इन्होंने जो है इस इंस्टीट्यूशन ने टाई अप किया है एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड के साथ, जिसको हम EESL के नाम से भी जानते हैं। तो टाई अप किया गया ताकि एनर्जी एफिशिएंट सोल्यूशन जो है वो प्रोवाइड कर सके। EESL जो है वो हेल्प करेगा इस ऑर्गेनाइजेशन की, ताकि जो भी कूलिंग सोल्यूशन है, चाहे वो रेफ्रिजरेशन है, चाहे एयर कंडीशनिंग है, कुछ भी है, तो उसमें जो है वो हम नई तरह की टेक्नोलॉजी यूज कर सकें। तो दोनों ही ऑर्गेनाइजेशन इसके ऊपर काम करेंगी, देखेंगे कि कितनी डिमांड है इस सेक्टर में और कितनी हम और एनर्जी एफिशिएंसी जो है वो इसके अंदर लेके आ सकते हैं। तो इसी के ऊपर जो है वो यहाँ पे चर्चा होगी। क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, इसलिए इंपॉर्टेंट ओनली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में कवर कर रहे हैं। और दोनों ही ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एनर्जी एफिशिएंसी, क्लीन एनर्जी के ऊपर काम करेंगे। लेकिन ये क्वेश्चन मैं इसलिए कवर कर रहा हूं इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए, EESL के लिए। सिर्फ इसके बारे में याद रखना है कि ये सुपर एनर्जी सर्विस कंपनी है under the Ministry of Power. इसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं रजत सूद, रजत सूद, और इसका हेडक्वार्टर कहां पे? दिल्ली। दूसरी ऑर्गेनाइजेशन याद करने की जरूरत नहीं है, Indian Society of Heating, Refrigerating and Air Conditioning Engineers. अगला है दोस्तों सेकंड बाई मंथली रिपोर्ट आई है हमारे पास। आप देख सकते हो यहाँ पे शक्तिकांत दास जी 2021-22 की उन्होंने रिपोर्ट दी है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने इसको तैयार किया था, 2 से 4 जून में दी गई। लेकिन कोई भी पॉलिसी रेट में चेंज आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, सारे के सारे पॉलिसी रेट्स जो हैं वो बराबर हैं। तो मेरे ख्याल से कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। कोई भी रेपो रेट आप देख सकते हो कि चार परसेंट है, रिवर्स रेपो उससे पॉइंट सिक्सटी फाइव परसेंट कम रहेगा, थ्री पॉइंट थ्री फाइव है। एमएसएफ और बैंक रेट सेम है, 4.25, 4.25, सीआरआर भी सेम है, 4% ही कैश रखना पड़ेगा। एसडीआर, एसएलआर भी सेम है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो भी 18% ही जो है वो रहेगी। और इन्होंने कहा है कि फाइनेंशियल, आरबीआई ने स्पेशली कहा है कि फाइनेंशियल ईयर 22 में जो ग्रोथ रहेगी इंडिया की वो रहेगी 9.5 परसेंट नाइन पॉइंट फाइव परसेंट ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की तरफ से कहा गया है। तो ये सारी चीज़ें आपने याद रखनी है यहाँ पे, जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, और कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, restore land the China size of China to meet climate and nature goals United Nation says. तो इन्होंने कहा है कि जितनी चाइना की लैंड है यार उतना एरिया हमें रिस्टोर करना पड़ेगा, तभी जाके जो है 2030 तक जो है वो हम कुछ गोल्स को, क्लाइमेट गोल्स को हम अचीव कर सकते हैं। इवन जब आप कह सकते हो साइज ऑफ चाइना, या आप कह सकते हो वन बिलियन हेक्टेयर जो डिग्रेडेड लैंड है उसको रिस्टोर करना पड़ेगा 2030 तक, तभी जाके हम इन्वायरमेंट को दोबारा से कुछ अचीव कर सकते हैं। और करंट जो है पूरा वर्ल्ड 1.6 टाइम्स जो है वो सर्विसेज को यूज़ कर रहा है जितनी नेचर प्रोवाइड कर रही है, मतलब 1.6 टाइम्स जो है वो ज़्यादा यूज़ कर रहा है जितनी नेचर हमें प्रोवाइड कर रही है, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है इन्वायरमेंट लॉस तो हो ही रहा है। और वैसे भी 2021 से लेके 30 तक का जो हमारा टाइम पीरियड पूरा 10 साल का जो डेके है, इसको United Nation decade on ecosystem restoration भी कहा गया है, तो ये भी आपने याद रखना है। और ये दो ऑर्गेनाइजेशंस की रिपोर्ट है, एक एफएओ है दोस्तों, इसमें एक हमारे पास कौन है, United Nation Environment Programme UNEP. FAO के बारे में आपको बता चुका हूँ, यूएनईपी के बारे में याद रखना है, हेडक्वार्टर इसका नैरोबी कीनिया है और इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंगर एंडरसन है। नेक्स्ट आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में, जिसमें पहला पॉइंट हमने डिस्कस कर लिया है, 40% ऑफ ग्लोबल क्रॉप्स पेस्ट की वजह से हो रही हैं, ये देख चुके हैं हम। International day for the fight against illegal, unreported and unregulated fishing 2021 5 जून। तो मतलब दोस्तों इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि 5 जून को ये दिन तो मनाया जाता है, लेकिन क्यों? ताकि जो फिशरी सेक्टर है वो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज्ड हो चुका है इलीगल ट्रेडिंग के कारण, अनरिपोर्टेड या आप कह सकते हो अनरेगुलेटेड फिशिंग एक्टिविटीज़ के कारण। तो हमें इसको रेगुलेट करना पड़ेगा, इसके लिए कोई लॉ बनाना पड़ेगा वर्ल्ड लेवल पे, और इसके अंदर इलीगल ट्रेडिंग को रोकना पड़ेगा। ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कहा गया है, लेकिन एग्जामिनर आपको ये दिन पूछ लेगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। Next, black carbon deposit speed up glaciers and snow melt in Himalayan ranges, World Bank study. दोस्तों वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट है जिसमें यह कहा गया है कि यार जो मतलब ये ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, खास करके जो हिमालयन रीजन है हमारे पास, तो उसमें जो हो रहे हैं वो आ, मतलब मैन मेड एक्टिविटीज़ के कारण हो रहे हैं। उसके पीछे कारण है कि जो मैन मेड एक्टिविटीज़ हैं उसके कारण जो आपने कई बार देखा होगा ग्लेशियर या स्नो के ऊपर जो ब्लैक ब्लैक कलर के जो ट्रेसेस हैं वो मतलब मैन मेड हैं, वो कहते हैं। इसके कारण जो है वो मेल्टिंग प्रोसेस जो है बहुत ही फास्ट होता है और सी लेवल राइज हो रहा है। ये वर्ल्ड बैंक की एक स्टडी है, उन्होंने इसके बारे में चर्चा की है। इवन खास करके जो नदर्न इंडिया है, आप कह सकते हो कराकोरम रेंज है, हिंदू कुश माउंटेन्स है, वहाँ पे ये देखने को मिला है। और वर्ल्ड बैंक के बारे में पता है दोस्तों, इसके प्रेसिडेंट डेविड मालपास हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ इसके शाओलिन यांग हैं, हेडक्वार्टर इसका वाशिंगटन डीसी और टोटल मेंबर कंट्रीज 189 हैं। और इसको आईएमएफ के साथ ही बनाया गया था 1940 के अंदर। Next, Manipal hospitals acquires Vikram hospital for 350 crore. तो इससे पहले मणिपाल हॉस्पिटल ने कोलंबिया एशिया चेन को खरीद लिया था, अब इन्होंने विक्रम हॉस्पिटल को भी खरीद लिया है। नेक्स्ट आते हैं ओमनीवोर अपॉइंटेड हर्ष कुमार बनवला और Bhanwala former chairman of NABARD as senior adviser. तो सिर्फ एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि आपने एक ओमनीवोर कंपनी को याद रखना है, और वो भी दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि ये एक agri technological venture capital firm है जिन्होंने हर्ष कुमार को जो है वो चेयरमैन बनाया है national bank for agriculture and rural development का। आ, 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 मतलब आप कह सकते हो कि ये फॉर्मर चेयरमैन थे इस ऑर्गेनाइजेशन के, लेकिन अब ये सीनियर एडवाइजर बनेंगे इस ओमनीवोर के। तो नाबार्ड के तो मतलब बहुत पुराने, क्योंकि नाबार्ड के आजकल जी आर चिंताला जी हैं। नेक्स्ट आते हैं Paytm payment bank to issue physical Visa debit card. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ इतना याद रखना है पेटीएम ये इशू करेगा। पहले उन्होंने वर्चुअल इशू किए थे, सक्सेसफुल रहे, अब ये डेबिट कार्ड जो है वो फिजिकली लॉन्च कर रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों क्वेश्चन ऑफ द डे. पाँच जून 2021 का हमारे पास क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था किस ईयर में पहली बार इंडियन लेजिस्लेटिव असेंबली में जब देश आजाद नहीं हुआ था तो आरबीआई को बनाने का बिल पास किया, बिल जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया था, पास तो हुआ नहीं था ये, तो इंट्रोड्यूस किया गया था। तो ये आपने बताना था मुझे, और बहुत से बच्चों ने आंसर जो है वो बिल्कुल सही बताया। आंसर जो है वो इसका क्या होगा, 1927। इसको इंट्रोड्यूस जरूर किया गया था दोस्तों, लेकिन ये बिल जो है वो किसी भी तरह से पास नहीं हो पाया था। कोई भी बिल जो है वो ये पास नहीं हो पाया था। इंट्रोड्यूस जरूर हुआ था 1927 में और इस बॉडी को फुल फ्लैश बनाना था, लेकिन उसके बाद आपको पता ही है कि 1934 में इसका एक्ट जो है वो बेसिकली आया था। नेक्स्ट आते हैं question of the day. Question of the day क्या कहता है, which of the following is known as the father of leasing financing in India. Leasing financing के फादर कौन है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, अगर आया तो सिंपल आएगा और इसमें सिर्फ क्वेश्चन आंसर ही याद रखना है और कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। और मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे। और मुझे पता है दोस्तों आपका दो दिन का वीडियो पेंडिंग पड़ा हुआ है, एक तो चार तारीख का, एक पाँच तारीख का। मैं आपको बताना चाहूँगा कि फैमिली में कोविड के कारण एक ही दिन के अंदर दो डेथ्स हुई थी। फार रिलेटिव्स थे हमारे, लेकिन आ, किसी वजह से मैं आ, नहीं वीडियोस को बना पाया क्योंकि मुझे भी साथ में जो है वो जाना था। लेकिन मैं आपको भी कहूँगा कि यार हमेशा बच के रहें, इस चीज़ ने बहुत ज़्यादा मुझे प्रभावित किया है। तो मैं अपना खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर सकता हूँ कि बहुत ज़्यादा फैमिलीज़ इसमें ख़त्म हो चुकी हैं। एक एक फैमिली के दो दो सदस्य जा चुके हैं, जिसके कारण बहुत ज़्यादा नुकसान जो है वो एक एक फैमिली को हुआ है। तो मैं आपसे भी कहना चाहूँगा इसको सीरियस लें, घर पे रहें और घर पे रह के पढ़ें, जितना ज़्यादा अवॉइड हो सकता है बाहर को अवॉइड करें। और यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना चैनल को, और मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर करना है और बेल बटन को प्रेस कर दें। और अफेयर्स क्लाउड का ये प्रॉमिस है कि आपके कॉन्फिडेंस को ज़रूर बूस्ट करेगा। और आपकी ये दोनों वीडियोस मैं सुबह जल्दी से जल्दी डाल दूंगा, चार की भी और पाँच की भी, और छः सात की भी आप देख लोगे आज। तो गाइस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और आप हमारे Current Affairs को परचेज कर सकते हो एक साल या दो साल की वैलिडिटी के साथ। प्राइस बहुत ही कम है, इवन आप देखोगे खुद सरप्राइज हो जाओगे, और टेन परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा इसमें अगर आप इस कोड को यूज़ करेंगे। और गाइस एक बात और बताना चाहूँगा आपको कि लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस ना लें, हमेशा खुश रहे, कुछ नहीं कह सकते इस वक्त के अंदर कि किसके साथ क्या होगा, इसीलिए हमेशा खुश रहें। खुश रहोगे तो लाइफ जो है वो हमेशा याद रहेगी। Thank you guys, take care and bye bye.